नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका करंट अफेयर की इस क्लास में। आज है डेट 26 December 2019। आज का करंट अफेयर हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले एक बात हम देख लें कि गलतियां इस बात का सबूत हैं कि आप कोशिश कर रहे हैं। कई बार हम आप घबराने लगते हैं, हम फेल होने लगते हैं या गलतियां ज्यादा होती हैं तो लगता है कि कुछ गड़बड़ हो रहा है, अच्छा तो कुछ हो ही नहीं रहा है। लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हम कोशिश तो कर रहे हैं और जो कोशिश करता है वही आगे बढ़ता है। इसी सुविचार के साथ में आज की क्लास हम स्टार्ट करेंगे और करंट अफेयर जो महत्वपूर्ण है उनको देखेंगे। अटल भूजल योजना ये 25 December 2019 को अटल बिहारी वाजपेयी जी जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे उनके जन्म दिवस के अवसर पर हमारे वर्तमान की जो प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी जी उनके द्वारा ये लॉन्च की गई है। और ये जो योजना है इसके बारे में कुछ बातें हमको जाननी है। सबसे पहले तो इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि प्राथमिक क्षेत्रों में सामूहिक भागीदारी के माध्यम से भूजल का प्रबंधन किया जाए और स्थिति को सुधारा जाए। और इस योजना के लिए 600 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। सॉरी, 6000 करोड़ रुपए, 6000 करोड़ रुपए बहुत ज्यादा रकम होती है। 6000 करोड़ रुपए इसके लिए मंजूर किए गए हैं। और योजना जो ये है इसमें प्राथमिक क्षेत्र के जो राज्य हैं उसमें गुजरात, ये राज्यों का नाम भी आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना है, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और यूपी भी इसमें शामिल है। 78 जिलों, इन राज्यों के 78 जिलों में 8350 यानी 8350 ग्राम पंचायतों की योजना के तहत लाभान्वित होने की आशा इसमें की गई है कि इतने क्षेत्रों को, इतने ग्रामों को, इतने जिलों को इसमें लाभ दिया जाएगा। ये <clears throat> भूजल संसाधन की जो कमी हो रही है उसको दूर करने के लिए ये योजना लाई गई है। अब इससे जहां पर भी भूजल संसाधन में सुधार किया जा सकता है जैसे भी, वो कोशिशें की जाएंगी। बहुत सारा जल हमारा जो बरसात का होता है, बारिश का जल, वो बेकार जाता है, उसके लिए कोशिशें की जाएंगी। अब ये सब जो जो कोशिशें होती हैं इसमें सबसे बड़ी बात होती है कि जनता की भागीदारी बहुत अच्छे से हो, क्योंकि सरकार तो योजनाएं लगा देती, चला देती है, चीजें लगा दी जाती हैं, इक्विपमेंट लगा दिए जाते हैं, लेकिन उनका इम्प्लीमेंटेशन तब तक अच्छा नहीं हो सकता है जब तक जन भागीदारी सही से ना हो। तो हम लोगों को भी इसमें कोशिश करनी चाहिए। और इस योजना का क्रियान्वयन 5 वर्षों तक किया जाएगा, ये भी एक लक्ष्य रखा गया है कि 5 सालों में इसको पूरा किया जाएगा। दिल्ली कैबिनेट की प्रदूषण पर एक नई नीति आई है, इसको दिल्ली कैबिनेट ने मंजूरी प्रदान की है। ये इंपॉर्टेंट है, 24 दिसंबर की बात है 2019 यही। इसमें 2024 तक नए पंजीकृत वाहनों में 25% विद्युत वाहन शामिल करना, ऐसी उद्देश्य को साधती हुई, ऐसे उद्देश्य को साधती हुई यह नीति है। दिल्ली कैबिनेट ने इसको मंजूरी दी है 24 दिसंबर को। यानी कि जब 2024 आएगा तब तक इनका उद्देश्य है कि 25% जो वाहन चले दिल्ली में वो विद्युत वाहन हो जाए। अच्छी पहल है।
इसके लिए बहुत सारे और प्रयास करने पड़ेंगे, चार्जिंग स्टेशन बनाने पड़ेंगे। तो 250 चार्जिंग स्टेशन बनाने की इसमें योजना है और जो भी पार्किंग है उसमें 20% पार्किंग विद्युत वाहनों के लिए निर्धारित करने की योजना बनाई गई है। ये सब बढ़ावा देने से क्या होगा कि लोग उसकी तरफ बढ़ेंगे, यानी कि जो विद्युत वाहन है उनका अगर प्रचलन बढ़ेगा तो प्रदूषण में कमी आएगी। ये जो नीति है इसका निर्माण यूएनईपी यानी कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के विशेषज्ञ और अंतर्राष्ट्रीय परिवहन परिषद के फीडबैक लेने के बाद किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये जो संस्थाएं कार्य करती हैं इनसे अगर फीडबैक लिया जाए और उसके बाद में कोई भी योजना लागू किया जाए तो उसमें एक मुहर लग जाती है कि हाँ ये सही है। दिल्ली में प्रदूषण की बहुत बड़ी समस्या है, बहुत बड़ी समस्या है और इस प्रदूषण में 80% कार्बन मोनोऑक्साइड, 40% जो पीएम 2.5 है और 80% नाइट्रोजन ऑक्साइड, इसके उत्सर्जन में देखा जाए तो जो जीवाश्म ईंधन से चलने वाले वाहन हैं उनकी भागीदारी सबसे ज्यादा होती है। तो इस पहल के माध्यम से अरविंद केजरीवाल जी ने ये एक जो मंजूरी दी है कि इससे 25% तक अगर विद्युत वाहन शामिल हो जाएंगे तो इस पे कंट्रोल लग जाएगा। ऐसे धीरे-धीरे क्या होगा, अन्य प्रदेशों में भी ये पहल होगी। और जैसे बिहार ने अभी पुराने वाहनों पे प्रतिबंध लगा दिया है कि पुराने वाहन जो हैं वहां पे 10 साल से ज्यादा पुराने वाहन जो डीजल वाहन है उनको शहर में नहीं चलाया जाएगा। तो ये सब पहल अब धीरे-धीरे हो रही है। छठवां सुशासन दिवस मनाया गया। सुशासन दिवस जो हमारे प्रधानमंत्री थे भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनका जन्म दिवस होता है 25 दिसंबर, उसी के दिन ये मनाया जाता है। और ये सुशासन दिवस को 2014 से मनाया जा रहा है। 2014 में पहली बार इसे मनाया गया था, इसलिए ये क्या है, छठवां सुशासन दिवस है। विदेश मंत्री के रूप में जब अटल बिहारी वाजपेयी जी 1977 की बात है, जब कार्य कर रहे थे, तो इनके बारे में एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि इन्होंने उस समय संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण दिया था। तो बार-बार प्रश्न पूछा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाला पहला नेता कौन था भारत का, तो इनका नाम सामने आ जाता है। और जब भी हिंदी की बात होती है तो अटल जी का नाम आए बिना नहीं रहता है। अटल जी 3 बार प्रधानमंत्री रहे। उसके पहले इन्होंने देखा जाए तो विदेश मंत्री के रूप में भी कार्य किया था। 3 बार जो ये प्रधानमंत्री बने, इनका सत्र बड़ा मतलब अजीब टाइप का रहा है। 1996 में जब वो प्रधानमंत्री बने थे तो केवल 13 दिन के लिए प्रधानमंत्री का कार्यकाल इनका था। फिर जब वो उन्नीस सौ अट्ठानवे से 99 के बीच में प्रधानमंत्री थे तो 11 महीने तक, यानी कि पहली बार ये केवल 13 दिनों के लिए प्रधानमंत्री थे, केवल 13 दिनों के लिए। और उसके बाद में ये 11 महीने के लिए प्रधानमंत्री रहे, ये कार्यकाल आप ध्यान रखिए। और उसके बाद में जब ये 1999 में प्रधानमंत्री बने थे, है ना, तो 2004 तक ये पूर्ण रूप से, जब तक मनमोहन सिंह नहीं आए थे, 5 साल का कार्यकाल इन्होंने पूरा किया था। तो 1996 में 13 दिन के लिए और फिर उन्नीस से निन्यानवे में केवल 11 महीने के लिए और बाद में 1999 से 2004 तक इन्होंने पूरा कार्यकाल पूरा किया था। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। कभी-कभी ये जो जानकारियां होती हैं आपके क्वेश्चन को सही करने में मदद करती हैं। 10 बार ये लोकसभा के सदस्य रहे थे, ये भी आप ध्यान रखिए। लखनऊ लोकसभा सीट से ये लास्ट तक जब तक ये राजनीति में सक्रिय थे संसद चुने जाते थे। तो सांसद ये जो रहे हैं वैसे तो 12 बार रहे हैं, क्योंकि 10 बार लोकसभा से रहे हैं और 2 बार ये राज्यसभा से भी चुने गए हैं, है ना। फिर 2009 का जब समय आया, जब इनका स्वास्थ्य बहुत खराब रहने लगा, तो इन्होंने सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया था, बीमार रहने लगे थे। तो इतनी बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का एक पद सृजित किया गया है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो होगा वो क्या होगा, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसको मंजूरी दे दी है। 4 स्टार जनरल रैंक का ये पद होगा। सैनिक मामलों के विभाग का ये प्रमुख होगा, यानी कि सबसे बड़ा पद ये होगा और देश का सर्वोच्च सैन्य अधिकारी होगा। वैसे अलग-अलग यानी कि जल, थल और नौसेना जो हमारी है तो उसके अलग-अलग अधिकारी होते हैं, वो अपने विभाग के शीर्ष होते हैं, शीर्ष पद पे रहते हैं। लेकिन जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होगा ये सर्वोच्च सैन्य अधिकारी होगा, है ना। ये तीनों बलों के बीच में समन्वय स्थापित करेगा और उनकी जो एफिशिएंसी है, प्रभावशीलता है, उसमें वृद्धि करने का ये कार्य करेगा। इसका मुख्य कार्य यही होगा, अगर एक लाइन में आपसे पूछा जाए। भारतीय सेना जो है, वायुसेना और साथ में नौसेना, इन तीनों को यह परामर्श प्रदान करेगा। साथ में हमारा जो पीएमओ है यानी कि प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री का सैन्य सलाहकार ये रहेगा, सैन्य सलाहकार के रूप में भी ये कार्य करेगा, यानी कि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण पद है। प्रादेशिक सेना भी इसके अंतर, अंतर्गत आएगी। जो भी नियम प्रक्रियाएं चल रही हैं उनको आ, उनके उनके सही से लागू करने के लिए उनके लिए ये प्रयास करेगा। जो भी खरीद फरोख्त होती है, जो भी पूंजीगत प्राप्तियां होती हैं, उनको छोड़कर जो अन्य विशिष्ट सेवाओं के लिए खरीद फरोख्त जो भी होती है उनके लिए ये कार्य करेगा। जो भी स्वदेश निर्मित उपकरण हैं उनको ज्यादा यूज किया जाए, यानी कि उससे भारत में ही हमारा पैसा बच जाए, विदेश को ना जाए, ये भी कोशिश ये करेगा। यानी कि जो लक्ष्य है वो ये भी शामिल किया गया है कि ऐसी कोशिशें भी इसके द्वारा की जाएंगी। बहुत दिन से ये बात चल रही थी और अभी स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी ने इसके सृजन की घोषणा की थी और अभी साल के अंत में इसको कर दिया गया है। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज है जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। ड्रग रीपर्पजिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक न्यूज है। ड्रग रीपर्पजिंग क्या है सबसे पहले हम ये जानेंगे।
अनुसंधानात्मक दवाओं तथा पहले से मान्यता प्राप्त दवाओं के उपयोग को खोजना, ड्रग रीपर्पजिंग, यानी कि उसका फिर से पर्पज क्या है। तो जो भी दवाएं ऐसी हैं जिन पे अभी अनुसंधान चल रहा है उन दवाओं को, और साथ में पहले से कुछ मान्यता प्राप्त दवाएं हैं, तो उनका क्या उपयोग हो सकता है, ये कोशिश इसके तहत की जाती है। इससे क्या होता है, अगर ये ऐसी कोशिश की जाएगी तो इसका जो जो दवा होगी तो इसके द्वारा जो सामान्य और दुर्लभ रोगों का उपचार करने के लिए जो भी दवा उपयोग की जाएगी उसमें क्या होगा, विकास की लागत जो है वो कम आती है और दवाओं के निर्माण में समय भी कम लगता है, क्योंकि पहले से इनका डेवलपमेंट हो चुका है, अनुसंधान हो चुका है, मान्यता प्राप्त है, इस तरह की दवाएं हैं, तो इनका उपयोग जब हम करने चलेंगे तो कम समय में हम उसको दे सकते हैं और इसके डेवलपमेंट की जो कास्ट है वो कम आती है। वैज्ञानिक व औद्योगिक अनुसंधान परिषद CSIR और CDRI केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान, ये पहला वाला तो दिल्ली में है, दूसरा ये लखनऊ में है। इसने मिलकर नई दवाओं के विकास तथा भारतीय व वैश्विक बाजार के लिए दवाओं की रीपर्पजिंग के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया है। तो ये केवल भारत के लिए नहीं किया जाएगा ड्रग रीपर्पजिंग, ये बल्कि पूरे विश्व के लिए किया जाएगा, भारत में भी और पूरे विश्व में भी इसका उपयोग हो सकेगा। अब ये CSIR जो है इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए। CSIR यानी कि the council of scientific and industrial research, ये जो है 1942 में इसकी स्थापना की गई थी, भारत तब आजाद नहीं हुआ था, और रजिस्ट्रेशन ऑफ सोसाइटी एक्ट जो 1907 है उसके तहत है, और ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है। क्या है ये? ऑटोनॉमस बॉडी है। हिंदी में क्या कहते हैं? स्वायत्त संस्थान है, स्वायत्त संस्था है, और केंद्रीय विज्ञान और तकनीक मंत्रालय जो है उसके द्वारा इसको फंडिंग की जाती है। अब एक प्रश्न उठता है कि ये CSIR के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो CSIR के अध्यक्ष होते हैं हमारे पीएम। कई बार ये प्रश्न अलग-अलग परीक्षाओं में पूछा गया है, ठीक है। विश्व स्तर पर जो सरकारी संस्थान है उनमें इसका बहुत अच्छा स्थान भी है, ये top 10 में उसमें आता है, ठीक है। बहुत सारी इसकी प्रयोगशालाएं हैं, मुख्यालय जो है इसका वो नई दिल्ली में है। दूसरी बात है CDRI की। CDRI ये लखनऊ में है, ये एक लेबोरेटरी है, और सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट इसका फुल फॉर्म है। यहां पर ये तपस कुमार कंदू ये जो है इसके ये बायोलॉजिस्ट हैं, और इन्हों इन, इनको जो है ये शांति स्वरूप भटनागर प्राइज भी मिल चुका है। इन्हों ये डायरेक्टर हैं इसके इस समय CDRI के। इतनी इंफॉर्मेशन इसके बारे में आपको जानी चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये लखनऊ में है, जितना यूपी का एग्जाम है उसमें ये कई बार सुमेलित करने में ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ये दोनों मिलकर इस पहल को अंजाम दे रहे हैं, किसको? ड्रग रीपर्पजिंग को। असम गैस क्रैकर प्रोजेक्ट, ये जो प्रोजेक्ट है ये बहुत दिनों से चलता आ रहा था। ये 2006 में एक कैबिनेट समिति ने अप्रैल 2006 में इसको मंजूरी दी थी, लेकिन उस समय क्या मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट हुआ करती थी, तब से ये फंसा पड़ा हुआ था प्रोजेक्ट। अब क्या हुआ है, अभी प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली एक आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति है, उसने इसको क्रियान्वयन के लिए मंजूरी दे दी है। ये जो प्रोजेक्ट है, सार्वजनिक उद्यम की इकाई ब्रह्मपुत्र क्रैकर और पॉलीमर लिमिटेड का प्रशासनिक नियंत्रण केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय को सौंपने को की मंजूरी प्रदान करता है। ये जो आर्थिक मामलों की कैबिनेट है उसने ऐसा किया है। पहले जो ये ब्रह्मपुत्र क्रैकर और पॉलीमर लिमिटेड का प्रशासनिक नियंत्रण था वो रसायन व उर्वरक मंत्रालय के अधीन था, है ना, रसायन उर्वरक व पेट्रोकेमिकल जो विभाग है उसके अधीन था। और अब ये कहां चला गया, ये केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय है, वहां पर ये भेज दिया गया है, मतलब उसको दे दिया गया है। यहां पर दो तीन बातें और आपको समझनी है। ये जो परियोजना है, सबसे पहले तो इसका उद्देश्य क्या है और इसकी कैपेसिटी क्या है। इसमें प्रतिवर्ष दो लाख टन इथिलीन के उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि यह उत्तर पूर्वी भारत में प्रथम पेट्रोकेमिकल परियोजना है। उत्तर पूर्वी भारत की प्रथम पेट्रोकेमिकल परियोजना है। इसको दो तीन चीजें और इसके बारे में आप जान लीजिए। 15 अगस्त 1985 में एक असम समझौता हुआ था, असम एकॉर्ड हुआ था। वो जब समझौता हुआ उसी समय यह परियोजना अस्तित्व में आई थी। इस परियोजना का जो उस समय उद्देश्य रखा गया था कि सामाजिक आर्थिक विकास होगा, लोग इससे जुड़ेंगे। ये जो असम एकॉर्ड है ये क्या था, थोड़ा सा इसके बारे में भी हमको जानना है। अगली न्यूज देखने से पहले थोड़ा सा मैं इसके बारे में, यहाँ पे स्लाइड में कुछ नहीं है लेकिन मैं अलग से इसमें बताया दे रहा हूं। असम समझौता जो था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव थे और असम आंदोलन जो चला था उनके नेताओं के बीच में ये हुआ था। 15 अगस्त 1985 को जब यह समझौता हुआ था उस समय पीएम कौन थे? राजीव गांधी। फिर छह साल का आंदोलन शुरू हुआ, आ, उसके बाद में और बहुत सारी चीजें, मतलब आंदोलन तो खैर ये समझौता हो गया तब भी थोड़ा छुटपुट चलते रहे, लेकिन यहां पर आपको ये जानना है कि उस समय बहुत सारे प्रयास किए गए थे, उनमें से एक प्रयास ये भी था कि ये सामाजिक और आर्थिक विकास को सुनिश्चित कर सके। बहुत सारी, जैसे ये जो जितने मुद्दे इस समय चल रहे हैं, पॉपुलेशन रजिस्टर की बात करें या जो भी मुद्दे चल रहे हैं, सीए कैब की बात करें, तो उस क्षेत्र में असम समझौते का जिक्र कहीं ना कहीं आ ही जाता है, क्योंकि उस समय की बात अगर उसमें जो समझौते हुए थे उसमें जो अप्रवासी बांग्लादेशी अप्रवासी थे, साथ में जितने भी निर्वासन के मुद्दे थे, उनके राजनीतिक अधिकारों की बात थी, संस्कृति की बात थी, भाषा की बात थी, इन सबको उसमें शामिल किया गया था। और असम आंदोलन जो हो रहा था उसमें 800 से ज्यादा, लगभग हजारों लोग इसमें मरे थे, 850 से ज्यादा ये आंकड़ा मिलता है कि लोग मर गए थे, ठीक है। और फिर जब असम समझौता हुआ था तो उसी पे जब हस्ताक्षर हो गया तो ये पूरा मुद्दा, ये आंदोलन समाप्त हो गया था। तो ये असम समझौते के समय ये हुआ था, ये आपको इसमें ध्यान में रखना है। भारत व ब्राजील का नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में एक समझौता हुआ है। ये जो समझौता है ये केंद्रीय कैबिनेट ने इसको मंजूरी प्रदान कर दी है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के तहत में। मेमोरेंडम एमओयू जो होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है। तो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पहले हम समझ लेते हैं कि वास्तव में ये होता क्या है। जब दो कोई पक्ष होते हैं और उनमें एक ऐसा लिखित करार होता है और आपसी सहमति उसमें बनाई जाती है जिसका उपयोग ये समान हित के लिए करते हैं, यानी कि समान हित होते हैं और समान हितों में इसका उपयोग किया जाता है कि हमारा अगर कोई काम यह है तो आपका काम ये बनेगा इसमें, ठीक है ना। तो इस तरीके से समान हितों का संरक्षण इसमें किया जाता है। एक खास पीरियड के लिए होता है, एक अवधि इसमें होती है, उस पीरियड के लिए एमओयू साइन किया जाता है। आप अक्सर सुनते होंगे कि एमओयू हस्ताक्षर किया गया या एमओयू जैसे भारत पाकिस्तान के बीच में कई जगह से हटा लिया गया, ठीक है। और इसकी वैधानिक मान्यता भी होती है, कंडीशंस होती हैं, शर्त होती हैं और उन्हीं के आधार पर यह कार्य करता है। तो ये बातें हो गई। अब इसमें जो भारत और ब्राजील के बीच में हुआ है ये नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में शोध और विकास के लिए हुआ है, यानी कि इसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात की जाएगी नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में। लैटिन अमेरिका की अगर हम बात करें और कैरेबियाई क्षेत्र में जो भी देश है उसमें ब्राजील भारत का लंबे समय से एक महत्वपूर्ण व्यापारिक साझेदार रहा है, अच्छा पार्टनर रहा है, ट्रेड पार्टनर अच्छा रहा है। 2030 तक भारत ने लक्ष्य रखा है कि पेट्रोल में 20%, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और एथना 20% एथनॉल और डीजल में 5% बायोडीजल मिश्रित करके वो बेचेगा, यानी कि मार्केट में लोगों को उपलब्ध कराएगा। तो अगर ये लक्ष्य है तो इसके लिए भारत और ब्राजील का जो ये समझौता है ये बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है, क्योंकि जो ये ब्राजील है, ब्राजील विश्व का अगर जैव ईंधन उत्पादन की बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता भी है और उत्पादक भी है, उत्पादक और उपभोक्ता दोनों हैं। तो भारत और ब्राजील का जो ये समझौता हो रहा है वो भारत के जो ये 2030 का लक्ष्य है इसमें बहुत मदद करने वाला है, ठीक है। तो देखिए, जब कोई समझौता होता है तो उसके उद्देश्य तो कई होते हैं, लेकिन प्रमुख उद्देश्य जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
तो ये महत्वपूर्ण टॉपिक रहे। अब आज हम आपके सामने कुछ तीन चार पॉइंट ऐसे भी लेकर आए हैं जो बहुत डिटेल में हमको नहीं पढ़ने होते हैं, लेकिन वो उनसे प्रश्न बन जाते हैं। जैसे एक पुस्तक इधर चर्चा में रही, turbulence and triumph the Modi years, इस पुस्तक के लेखक कौन है ये आपसे पूछा जा सकता है। तो इसके लेखक है राहुल अग्रवाल और भारती एस प्रधान। ये पुस्तक जो है, ये जो हमारे pm modi हैं उनके बचपन से लेके और अभी तक की कहानी, जब तक वो प्रधानमंत्री बने हैं, यहां तक की कहानी को पूरा वो वर्णित कर रही है। तो ये पुस्तक इंपॉर्टेंट है। पुरुष एकल वर्ग में 2019 आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियन किसको चुना गया है? तो ये राफेल नडाल को चुना गया है। तो पुरुष वर्ग में तो इनको चुना गया है। यहीं पर आप एक याद कर लीजिए, महिला एकल वर्ग में एस्ले बार्टी को चुना गया है। किसको चुना गया है? एस्ले बार्टी। तो ये महिला वर्ग में एस्ले, तो इसमें महिला जो वर्ग में जिन्होंने जीता है आईटीएफ चैंपियन जो बनी है वो है एस्ले बार्टी। अगली जो न्यूज है वो है कि वन मिनट, नेतन्ना नेस्थम योजना, ये कैसी योजना है और किस सरकार की है? तो ये योजना आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई जा रही है और इसमें ये जो योजना है वो हैंडलूम जो बुनकर परिवार है, हैंडलूम बुनकर परिवारों के लिए है। इस योजना के तहत लगभग पचासी हजार परिवारों को लाभ मिलना है और हर परिवार को, जो परिवार इसमें चुने जाएंगे, चौबीस हजार रुपए की आर्थिक मदद की जाएगी। ईंधन फैलने के कारण किस देश में आपातकाल घोषित किया गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है। ये इक्वाडोर है। एक गालापगोस आइलैंड पड़ता है पैसिफिक ओशियन में, वहां पर ये देखिए, यहां पर ये मैप में गालापगोस आइलैंड ये है, ये साउथ अमेरिका है। साउथ अमेरिका के लेफ्ट में आप इधर देखेंगे, लेफ्ट का मतलब यहाँ पश्चिम में, तो ये इक्वाडोर ये एरिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वाले मैप में इक्वाडोर के पश्चिम में ये गालापगोस आइलैंड के आसपास यहाँ पर तेल फैल गया और ईंधन फैल गया और ईंधन फैलने के कारण यहाँ पर आपातकाल घोषित कर दिया गया। गालापगोस आइलैंड के बारे में जो और इंपॉर्टेंट चीजें हैं, यहाँ से इक्वेटर गुजरता है, विषुवत रेखा। इक्वेटर कहाँ से और गुजरेगा? ये इक्वाडोर से भी गुजरता है और कोलंबिया और ब्राजील से गुजरता हुआ ऐसे चला जाता है। लेकिन अगर आपसे कहा जाए पेरू से गुजरता है तो पेरू से ऐसे ये नहीं गुजरता है। एक बार और हम कंफर्म कर ले रहे हैं, ये पेरू, हाँ पेरू का थोड़ा सा हिस्सा आता है, पेरू से भी ये गुजरता है। ये यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ये नोक वाला हिस्सा है, ये जो इक्वाडोर से यहाँ ऊपर जहाँ पे टच होता है तो यहाँ से भी गुजरता है। तो इक्वाडोर, पेरू, कोलंबिया और ब्राजील यहाँ से ही गुजरता है। और गालापगोस की अगर आपकी स्थिति पूछी जाए तो इधर ये साउथ अमेरिका है, साउथ अमेरिका के इधर तो ये अटलांटिक ओशियन हो जाएगा, ये साउथ अटलांटिक ओशियन है, ये नॉर्थ अटलांटिक ओशियन है, और इधर लेफ्ट में यानी कि गालापगोस वाला जो एरिया है यहाँ पर ये पैसिफिक ओशियन का एरिया हो जाएगा। तो आज का करंट अफेयर यहीं पे समाप्त होता है। आपको ये कैसा लग रहा है ये बताइए। जो और आप इसमें इनपुट चाहते हैं कि और चीजें जोड़ी जाएं, आप सलाह भी दे सकते हैं।
एक जनवरी से इसको और अच्छे से, बढ़िया से, व्यवस्थित टाइम पे इसको आपको दिया जाएगा और आप इसको अन्य लोगों तक भी शेयर कीजिए, ये आपसे रिक्वेस्ट है, जिससे कि इसका लाभ वो लोग पा सकें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप इससे जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकॉन प्रेस कर सकते हैं, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिले और आपको वीडियो के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाए। Thank you, thank you very much, all the best.